सेनी की नसीहत, फरिदाबाद से खबर आपको बता रहे हैं, मामन खान को नायव सेनी की नसीहत फरिदाबाद से ये बड़ी जानकारी आप तक पहुँचा रहे हैं आपको बताते हैं, मामन खान में भड़काऊ भासन भावशन दिया था, उसके बाद सेम सेनी ने कहा कि मामन खान को सोच समझ के बोलना चाहिए, तमाज में समान जनक तरीके से रहना चाहिए मामन धोषी है ने कहना है सियम नायब सेनी का मामन कान को नायब सेनी की नसीहत मामन धोषी है जेल के अंदर से आए है मामन खान को नसीहत दी है फिरनायप सिनी नमों और खाकि कि इस्कार के बयानें से इसंने बचना चाहिए और थोस्किस वह समस्श के जंता के बीच बोलना चाहिए मायप सिनी ने कहा कि मामन खान को शोस्किस कर बयान देना चाहिए समाज में समानजनक तरीके से उन्हें रहना चाहिए साधियों उने कहा कि मामन दोशी है जेल के अंदर से आए है तो इस तरह कि बयान बाजी करने से बचे इस प्रकार के बयान मामन के लिए उचित नहीं है कि मामन खान को सोच समझ कर बयान देना चाहिए कि वो क्या बोल रहे है जंता के बीच और उसका क्या असर जंता पर होगा कि तमाम चीजे सोच समझने के बाद ही उन्हें अपना कोई भी बयान देना चाहिए मामन खान के भड़काव भार्षन पर सियम नायप सिंग चैनी ने ये नसीहत मामन खान होती है जहां उन्हें कहा कि मामन खान को सोच समझ कर बोलना चाहिए जंता के बीच वो क्या बयान दे रहे हैं इस चीज़ का उन्हें पता होना चाहिए चली बढ़ते खबरों में आगे